नमस्कार दोस्तों, मैं kinjal choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का Pathfinder पर। दोस्तों आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ updates मिल जाएंगे और साथ ही साथ ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है, जहां पर यदि आप मुझे फॉलो करें तो मेरे द्वारा बनाई गई जितनी भी फ्री स्पेशल क्लासेस हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। तो दोस्तों आप अगर देखें तो रशिया ने एक नया fifth generation fighter aircraft SU-75 unveil किया है और दोस्तों ये बहुत ही ज्यादा सस्ता है, लगभग हमारे tejas mk1a के आधे दाम पे रशिया कह रही है ये उसको बेचेगी। इतना छोड़िए, तेजस छोड़िए, चाइनीज JF-17 से भी सस्ता है। तो ऐसा कैसे हो सकता है, क्या इस दावे में दम है? तो आज हम इस पर चर्चा करने वाले हैं, इस टॉपिक को देखेंगे और क्या खूबियां हैं इस फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट की। तो आइए इसको देखते हैं। तो दोस्तों इस एयरक्राफ्ट का नाम है SU-75 Checkmate। तो दोस्तों इसको बनाने वाली ये संस्था है रशिया की unified aircraft building corporation OAK और साथ में सुखोई एयरक्राफ्ट कंपनी। तो इन्होंने दोस्तों Moscow aviation and space expo में इस प्लेन को लॉन्च किया और इसमें दोस्तों अगर हम देखें तो ये एक single engine stealth fighter jet है। आप देख सकते हैं लोग चारों तरफ हैं और इसको यहां पर देख रहे थे। ऊपर बड़ा सा मिरर लगा था और मिरर में भी इसका रिफ्लेक्शन, ऊपर का भी व्यू वो उसी के द्वारा देख पा रहे थे। तो दोस्तों ये जो प्लेन है SU-75 है। इससे पहले रशिया की दूसरी फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट, जो earlier fifth generation fighter aircraft है, वो थी दोस्तों SU-57। ये वही एयरक्राफ्ट है जो कि इंडिया को भी ऑफर किया गया था पाक FA नाम से। एंड अगर आप देखें तो ये इसी का 57 का डिजिट उल्टा कर दे तो ये 75 बनता है और इसीलिए इसका नाम, इसका नाम इस वक्त SU-75 भी बुलाया जा रहा है, क्योंकि इसमें ये जो नंबर है ये 7 और 5 75 है। तो ये नंबर चुनने के पीछे कारण है कि सुखोई संस्था इसको लकी मानती है 5 और 7 को, इसलिए ये नंबर भी यहां पर डाला गया है। हालांकि इसका नाम है चेकमेट, SU-75 Checkmate नाम से मीडिया में इस वक्त कवर किया जा रहा है। SU-75 Checkmate light tactical aircraft. तो दोस्तों अगर हम देखें तो ये फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट है, कुछ अर्लियर SU-57 या फिर यूएस का F-22 के जैसा, F-35 के जैसा, तो उसके समान ये फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट है जिसमें एडवांस्ड एवियोनिक्स है, स्टील्थ फाइटर जेट है, तो स्टील्थ कोटिंग की गई है। तो रडार क्रॉस सेक्शन इस प्रकार से इसका डिजाइंड है कि मिनिमाइज हो जाए, रडार में डिटेक्ट ना हो। इसकी मैक्सिमम स्पीड मैक 1.8 है, रेंज 2800 किलोमीटर है और पेलोड कैपेसिटी भी 7400 केजी की है। और कही जा रही है fgfa है, फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट है, तो ऑब्वियसली इसका जो पेलोड होगा वो ओपन में नहीं होगा, रादर अंडर में रहने वाला है, बेली के अंदर इसको कवर्ड रखा जाएगा so that RCS radar cross section इसका मिनिमल रह सके। इसके सिवा दोस्तों इसमें एआई का भी उपयोग किया जा रहा है, एडवांस्ड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम है और ये इनका दावा है कि वो एक को पायलट की तरह इसका एआई सिस्टम काम करने वाला है। एंड दोस्तों अगर हम यहां पर देखें तो रशिया की यहाँ पे कुछ अमेरिकन इन्फ्लुएंस भी दिख रही है विथ रिस्पेक्ट टू जो प्रिंसिपल्स हैं उनकी एयरफोर्स की, उसको लेके। तो रशिया की अगर यूएस की बात करें तो उनकी एक main fifth generation fighter aircraft है, वो क्या है, एफ ट्वेंटी टू, ये जो आप देख रहे हैं। इसके सिवा दोस्तों दूसरी फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट जो यूएस मेंटेन करती है क्या है, एफ थर्टी फाइव। तो दोस्तों एफ ट्वेंटी टू अगर हम देखें तो बहुत लिमिटेड नंबर में है एंड कारण है दोस्तों ये बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है, बहुत महंगा है। तो अमेरिका ने क्या किया है, दूसरे फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट साथ में ही मैन्युफैक्चर किया है जो कि हल्के इनके तुलना में बहुत सस्ते हैं, F thirty five. And F thirty five दोस्तों एफ ट्वेंटी टू को सप्लीमेंट करने का काम करती है। तो इसी डिजाइन प्रिंसिपल को फॉलो करते हुए रशिया में भी एफ ट्वेंटी टू के जगह पे कौन रहेगी, SU-57, जो कि ऑलरेडी रशिया के पास है, जो कि काफी एक्सपेंसिव वाली फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट है। और एफ थर्टी फाइव का काम कौन करेगी आने वाले दिनों में, SU-75 करेगी। इसके सिवा दोस्तों आप अगर देखें तो SU-75 को कहा जा रहा है कि ये बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट मार्केट को टारगेट करते हुए बनाई है, जिसमें इंडिया साथ साथ अन्य देश भी है और इंडिया को भी बहुत बड़ा कंटेंडर माना जा रहा है इस SU-75 को परचेज करने के लिए। तो दोस्तों इसमें अलग क्या है दोस्तों, अलग है इसकी कॉस्ट। दोस्तों वैसे चीप कहना गलत होगा, पर दोस्तों ये सच में चीप है, ये बहुत ज्यादा सस्ता है, इनका ऐसा दावा है। इनकी अगर आप यूनिट प्राइस देखें तो वो 25 million to US dollar 30 million की होगी। तो दोस्तों ये फ्लाई अवे प्राइस है। फ्लाई अवे कॉस्ट क्या होता है दोस्तों, ये सारा कॉस्ट मैं फ्लाई अवे कह रहा हूं, तो फ्लाई अवे कॉस्ट कंपनीज कह रही है, कंपनी कह रही है 25 मिलियन टू 30 मिलियन है। फ्लाई अवे कॉस्ट क्या हुआ दोस्तों, तो ये सिर्फ प्लेन का कॉस्ट है, विदाउट इसमें कोई वेपन्स एंड साथ में कोई वेपन्स लोड नहीं है, और साथ ही साथ इसमें कुछ मॉडिफिकेशंस नहीं है एंड फुल्ली लोडेड कॉन्फ़िगरेशन में नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ प्लेन का ही बात हो रही है एंड ये कीमत उभर के आने वाली है 25 से 30 मिलियन। दोस्तों इसके सिवा आप देखें तो उसके बावजूद मानते हैं 25 से 30 मिलियन में इसमें वेपन्स इंक्लूडेड नहीं है, इसमें मॉडिफिकेशंस इंक्लूडेड नहीं है, इसमें बाकी पैकेजेस इंक्लूडेड नहीं है, हो सकता है इसमें इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर पैकेजेस इंक्लूडेड नहीं है। उसके बावजूद दोस्तों अगर 25 से 30 मिलियन भी इसकी कीमत है तो ये अनबिलीवेबली लो है। क्योंकि दोस्तों आप अगर एफ थर्टी फाइव ए जो यूएस का सस्ता वाला फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट को देखें तो उसकी कीमत भी दोस्तों 78 मिलियन है। आप इंडिया की tejas mk1a देखें जो कि फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं है, रादर ये कुछ four and half fourth generation की एयरक्राफ्ट होगी।
वो है ये। तो इसमें भी आप अगर देखें तो इसकी कॉस्ट 41 मिलियन है, वो भी, ये भी फ्लाई अवे कॉस्ट है दोस्तों, वेपन्स लोड के बगैर। तेजस एम के वन की कॉस्ट भी इससे लगभग दो गुना से डेढ़ गुना ज्यादा है। और अगर जे एफ सेवनटीन जो कि चाइनीज मिग 21 का अपग्रेडेड वेरिएंट कई लोग कहते हैं, तो जे एफ सेवनटीन ब्लॉक थ्री अगर आप देखें तो उसकी फ्लाई अवे कॉस्ट 32 मिलियन है। हालांकि काफी लोग काफी तारीफ भी करते हैं जे एफ सेवनटीन ब्लॉक थ्री की, पर जो भी दोस्तों ये चाइनीज वेपनरी है और चाइनीज प्लेन का भी अगर कॉस्ट देखें तो 32 मिलियन है फ्लाई अवे कॉस्ट। तो दोस्तों उससे भी सस्ता रशिया कैसे बना रहा है ये, तो क्या ये फीजिबल है? तो दोस्तों यहां पे आपको मैं बताना चाहूंगा कि एनालिस्ट बहुत ज्यादा स्केप्टिकल हैं कि क्वालिटी fgfa, दोस्तों fgfa बनाना आसान काम नहीं है, उसमें डिजाइन से लेके बाकी चीजों में भी इतना खर्चा होता है, एंड जो नैनो कोटिंग लगती है, दुनिया भर की चीजें हैं, एंड जो उसकी एवियोनिक्स आएंगी, तो ये बहुत महंगा काम है। तो दोस्तों इस कम कीमत पे कैसे ऑफर हो रहा है ये, ये अपने आप में एनालिस्ट बहुत ज्यादा स्केप्टिकल हैं। एंड दोस्तों वो स्केप्टिकल और भी किसी कारण से हैं। ये कारण है दोस्तों जो रशियन मैन्युफैक्चरर्स हैं वो नटोरियस हैं, उनका अगर आप देखें तो रेप्यूटेशन बहुत गड़बड़ है जब बात होती है एडवर्टाइज प्राइस की और एक्चुअल प्राइस की। दोस्तों आपको याद होगा पाक एफए प्रोग्राम में इंडिया भी था, तो रशिया की एस यू फिफ्टी सेवन वाले फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट में इंडिया था। जब इंडिया को एडवर्टाइज किया गया था तो कहा था कि इसकी कीमत फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट की कीमत एस यू थर्टी एम के आई से थोड़ी ज्यादा होगी, तो 62 मिलियन हमारी एस यू थर्टी सुखोई थर्टी एम के आई की आप अगर देखें तो कॉस्ट है 62 million per unit, and fly away price इतनी ही होनी चाहिए थी, बहुत तो 70-75 होता। पर दोस्तों ये एस यू फिफ्टी सेवन जब इंडिया को ऑफर हुआ तो इसकी कीमत 125 मिलियन डॉलर करीबन निकली एक यूनिट की fly away price, without weapons package, without modification. उसको इंडिया ने मॉडिफाई वॉडिफाई करवाने के बाद तो बहुत ज्यादा कीमत बढ़ गई। तो दोस्तों इस वजह से इंडिया ने वो प्रोग्राम बीच में ही इंडिया ने उसको रिजेक्ट भी कर दिया। तो दोस्तों यही कारण है, इस वजह से तो रशियंस बहुत ज्यादा नोटोरियस हैं जब बात होती है, जब वो कीमत एडवर्टाइज करते हैं और वो कीमत जो एक्चुअल मार्केट में हिट करती है। तो दोस्तों हो सकता है एनालिस्ट कह रहे हैं कि वही चीज वापस होने वाली है यहां भी, जब ये एक्चुअल हवा में उड़ेगी, किस कीमत पे ऑफर होगी, तब तब वो उसमें जमीन आसमान का अंतर वापस होने की संभावना बहुत ज्यादा है। दोस्तों I hope आपको आज की क्लास पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो दोस्तों जब भी Unacademy पर आए यूज द कोड KC10, क्योंकि इससे आपको सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलेगा, बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA, geography optional में मेरे द्वारा आपको मिलेगी एंड ये हैंड होल्डिंग मैं खुद प्रोवाइड करूंगा। दोस्तों आप Unacademy में देख सकते हैं इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जैसा आप स्क्रीन पर इस वक्त देख पा रहे होंगे। तो इनके द्वारा बनाया गया है ढेर सारा कोर्स एंड ये सारा सब्सक्रिप्शन आपको एक साथ मिल जाएगा। इनके द्वारा बनाए गए जितने भी Unacademy में UPSC CSE कैटेगरी में कोर्सेज हैं ये सारे आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों इसकी कीमत 1 अगस्त से बढ़ने वाली है, लेकिन इस वक्त आपको बहुत ही ज्यादा रीजनेबल प्राइस में हम ये प्रोवाइड कर रहे हैं। एंड आप जैसा देख सकते हैं दोस्तों, तो ये प्राइसेस जो इस वक्त आपको मिल रही हैं, आप जैसा स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, एक साल की कॉस्ट बैच कोर्स की सवा लाख, फिर आप देखें मेंस टेस्ट सीरीज इसकी कीमत तीस हजार, फिर आप देखें तो प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज की कीमत पंद्रह हजार, किताबों की कीमत दस हजार, ऑप्शनल बैचेस की कीमत पचास हजार। ये टोटल कॉस्ट दोस्तों दो लाख तीस हजार करीब होती है। ये आपको हम प्रोवाइड कर रहे हैं बस और बस 57,500 में, और एक अगस्त से प्राइसेस बढ़ेंगी। पर दोस्तों यहां पर और एक अच्छी न्यूज है। अच्छी न्यूज क्या है, हम आपको एडिशनल 10% ऑफ दे रहे हैं, जिसके तहत जीएस प्लस ऑप्शनल की कीमत है लिमिटेड पीरियड के लिए 49,680 रुपीज। तो इसमें आपको प्रोवाइड कर रहे हैं ये हम लिमिटेड डिस्काउंट, तो KC10 कोड का इस्तेमाल करें। इसके सिवा दोस्तों आप देख सकते हैं CSE एश्योर प्रोग्राम भी रन कर रहे हैं, जिसके तहत आपको हम एक साल की सब्सक्रिप्शन मींस 2022 तक, दो साल की सब्सक्रिप्शन मींस 2023 तक वैलिड रहेगी आपकी। और साथ ही साथ आपको फ्री टेस्ट सीरीज हम दे रहे हैं, किसी भी जीएस ऑप्शनल कॉम्बो में ऑप्शनल का भी टेस्ट सीरीज है, जीएस का भी टेस्ट सीरीज है। इसके सिवा दोस्तों CSE एश्योर है, अगर आप दो साल में दो साल की सब्सक्रिप्शन लें और उसके बावजूद अगर आप UPSC CSE exam नहीं क्लियर कर पाते तो आपको एक साल की एक्सटेंशन मिल जाएगी। और Unacademy नोट्स हैं जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में अवेलेबल हैं, 20 बुक्स हैं, आपको घर पे शिफ्ट किए जाएंगे, पहुंचाए जाएंगे। और टेस्ट सीरीज है दोस्तों फ्री प्रोवाइड की जा रही है लगभग तीस हजार कीमत की। और साथ ही साथ जीएस ऑप्शनल में कॉम्बो में ह्यूज डिस्काउंट है 49,680 रुपीज सिर्फ कुछ दिनों तक ही है, तो इसका लाभ उठाएं। ये ऑफर दोस्तों आपको बता दूं मैं, ऑप्शनल टेस्ट सीरीज भी मिल रही है, तो ये 28 जुलाई को खत्म हो रही है, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके सिवा दोस्तों आप देख सकते हैं प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज में 80 टेस्ट हैं, जिसमें 50 प्रीलिम्स टेस्ट हैं, 30 मेंस टेस्ट हैं। तो ये UPSC CSE का टेस्ट है, जीएस का 50 प्रीलिम्स 30 मेंस टेस्ट हैं। और साथ ही साथ दोस्तों लोन भी अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं। एंड साथ ही साथ आप हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में भी फिजिकल बुक्स पा सकते हैं। एंड दोस्तों आपको मैं कीमत बता दूं, प्लस सब्सक्रिप्शन की कीमत है दो साल की 64,800 रुपीज, दो साल की आइकन की कीमत है एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए। ये कॉस्ट तब है जब आप कोड KC10 का इस्तेमाल करेंगे। और दोस्तों एक साल की ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन की कीमत है चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए on using the code KC10 Unacademy combat scholarship test का हिस्सा बने। 28 जुलाई से नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं और फ्री टेस्ट सीरीज है, KC10 कोड का इस्तेमाल करें और इसका हिस्सा बने। Thank you so much for joining, have a great day.